अब आपको बता दें कि कुख्यात शूटर अमन सिंह कौन है और उसका आपराधिक इतिहास क्या है।
नाम अमन सिंह, काम लूट, हत्या और रंगदारी। यूपी का रहने वाला कुख्यात शूटर अमन सिंह कोयलांचल में अपराध का वो बड़ा नाम है जिसके एक इशारे पर तबाही मच जाती है। उसके गुर्गे बेखौफ होकर खून की होली खेलने लगते हैं। कुख्यात शूटर अमन सिंह 21 मार्च 2017 में धनबाद के पूर्व डिप्टी मेयर नीरज सिंह समेत 4 लोगों की हत्या के बाद अपराध की दुनिया का बादशाह बन गया। उसके बाद वो जुर्म की दुनिया में आगे बढ़ता चला गया। नीरज हत्याकांड के बाद गिरफ्तार कर उसे यूपी से धनबाद लाया गया। धनबाद जेल जाने के बाद उसने कोयले के धंधे और रंगदारी में दिलचस्पी लेना शुरू कर दिया। परेशान होकर पुलिस ने रांची के होटवार जेल में शिफ्ट कर दिया। अब रांची से ही वो अपना गैंग संचालित कर रहा है। अब आपको बताते हैं शूटर अमन सिंह कौन है। कुख्यात अमन सिंह यूपी का रहने वाला है। dhanbad में अमन सिंह खौफ का धंधा करता है। रंगदारी, हत्या और धमकी अमन का धंधा है। फिलहाल शूटर अमन सिंह जेल में बंद है। अमन सिंह का भाई छोटू सिंह भी इस धंधे में शामिल है। अब तो आप जान ही गए होंगे कि अमन सिंह कितना खतरनाक है। अब आपको उसके आपराधिक इतिहास के बारे में बताते हैं। शूटर अमन सिंह पर 21 मार्च 2017 को नीरज सिंह समेत 4 लोगों की हत्या का आरोप है। 2017 के बाद अमन सिंह कोयलांचल में कुख्यात बन गया। 12 मई 2021 वासेपुर में जमीन कारोबारी लाला खान की हत्या का भी आरोप है। 23 मई 2021 को कोयला व्यवसायी प्रमोद सिंह से 50 लाख की रंगदारी की मांग की थी। 31 मई 2021 को भी कारोबारी शहाबुद्दीन सिद्दीकी से भी 50 लाख की रंगदारी मांगी थी। 27 जून 2021 को अमन के गुर्गों ने कोयला व्यवसायी संजय लायलका के घर में बमबारी कर खाकी के खौफ को खामोश करने की कोशिश की, जिसके बाद से पुलिस अमन के गुर्गों की तलाश में जुट गई है। धनबाद से News18 के लिए संजय गुप्ता की रिपोर्ट।
अपराधी चाहे लाख।